Attitude is everything एक दिन एक अमीर व्यक्ति अपने बेटे को एक गाव की यात्रा पर ले गया वह अपने बेटे को यह बताना चाहता था कि वे कितने अमीर और भागिशाली हैं जबकि गाव की लोग कितने गरीब हैं उन्होंने कुछ दिन एक गरीब के खेट पर बिताए और फिर अपने घर वापस लोट गए घर लोटते वक्त रास्ते में उस अमीर व्यक्ति ने अपने बेटे को पूछा तुमने देखा लोग कितने गरीब हैं और वे कैसे अपना जीवन जीते हैं बेटे ने कहा हाँ मैंने देखा हमारे पास एक कुटा है उनके पास चार है हमारे पास एक छोटा जो स्विविंग पूल है और उनके पास पूरी नदी है हमारे पास रात को जिलाने के लिए विदेशों से मंगाई हुई कुछ महंगी लालटेन है और उनके पास रात को चमकने वाले अर्बों तारे हैं हम अपना खाना बजार से खरीते हैं और वे अपना खाना खुद अपने खेतों में उगाते हैं हमारा एक छोटा सा परिवार है जिसमें महच तीन लोग है जबकि उनका पूरा गाव उनका परिवार है हमारे पास खुली हवा में घूमने के लिए एक छोटा सा गार्डन है और उनके पास पूरी धर्ती जो कभी समापने होती हमारी रक्षा करने के लिए हमारे घर के चारों तरफ बड़ी बड़ी दिवारे हैं और उनकी रक्षा करने के लिए उनके पास कई सारे अच्छे अच्छे दोस्त हैं। अपने बेटे की बाते सुनकर, अमीर रक्टी कुछ नहीं बूल पा रहा था। बेटे ने अपनी बात समाक्त करते वे कहा, धन्यवाद पिताजी, मुझे यह बताने के लिए कि हम लोग कितने गरीब हैं। Moral of the story is, Attitude is a little thing that makes a big difference. Thank you.